दोस्तों, कॉकरेल चूज़े चार हज़ार जो हमारे फार्म पर हैं, उसकी चौथे दिन की जानकारी आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। ये फार्म का गेट यहाँ पर डिसइनफेक्टेड हुए और ये दरवाज़ा हमने खोला। अब हम आ गए हैं फार्म के अंदर और फार्म के अंदर हैं हमारे चार हज़ार कॉकरेल का चूज़ा। इस समय दोपहर का समय है, सारे चूज़े दाना पानी खा के और कुछ अपने खाने पानी में लगे हुए हैं। कुछ आराम की मुद्रा में है, मैं आपको दिखा दूं। ये देखिएगा, बच्चे सोते भी हैं, सो रहे हैं तो अपन उनको ये ना समझें कि बीमार है, पक्षी भी सोता है। तो ये देखें आप, बहुत सारा चूज़ा सो रहा। और एक जानकारी और आपको दे दूं कि चौथे दिन में टेम्परेचर 33 से 35 डिग्री सेल्सियस ही रखना होता है। फीड आप देख लीजिएगा, प्री स्टार्टर फीड चल रहा। और यहाँ पर एक हज़ार हैं, तीन हज़ार बच्चे उधर हैं, चार हज़ार टोटल चूज़ा है। अब देखो, मैं सोने की मुद्रा बता रहा था कि बच्चे सोते कैसा है, आप समझिएगा, बहुत काम का वीडियो होने वाला है आपके लिए। आप देखेंगे, मैं जूम कर रहा, देखिए एक ये गर्दन उठा लिया, ये गर्दन लटका के ईंट के ऊपर, ब्रिक्स के ऊपर सो रहा था। कुछ बच्चे मैं आगे करता हूँ, ये देखिएगा, ये सो रहे ब्रिक्स के ऊपर चोंच रख के सो रहे हैं। इस प्रकार से चूज़े को जहाँ अच्छा लगता है वहाँ वो सोते रहता है, है ना। तो चौथे दिन में टेम्परेचर का मैंने बताया, सात दिन तक तैंतीस से पैंतीस डिग्री सेल्सियस रखा जाता है फीड प्री स्टार्टर। और मेडिसिन में आज हमने कैल्शियम और विटामिन ई दिया है एक ग्राम पर लीटर के हिसाब से, तो वही चल रहा है। अब कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा बताता हूँ आपको। जैसे कुछ लोग पूछते हैं कि कॉकरेल का चूज़ा कहाँ मिलता है। कॉकरेल का चूज़ा आपको पता है कि इसके बड़े सप्लायर होते हैं, कंपनी से डायरेक्ट इनकी गाड़ी आती है, वो आपको चूज़ा दिया करते हैं। ट्रेन से इन चूज़ों को सफ़र नहीं कराया जाता, नहीं ये छोटी क्वांटिटी में मिलते हैं। हाँ, अगर आप डीलर के 150 किलोमीटर के आसपास हैं तो वो आपको 100 भी दे देगा, 1000 भी दे देगा। तो इस प्रकार से ये चूज़े मिलते हैं और सारा मुर्गा मुर्गा होता है। आपको पहले दिन के वीडियो में मैंने बताया हुआ था कि ये वी बी थ्री हंड्रेड का मेल चिक्स है। तो यहाँ तक चौथे दिन की जानकारी हो चुकी है। अब नुकसान वाली बात करते हैं, है ना। तो पहली रात में सत्तर चूज़ा मरा था, दूसरी रात में तेईस चूज़ा मरा था, सत्तर तेईस तिरानवे। और आज आज ये मैं दिखा रहा हूँ आपको, आ, चार चूज़े ये हैं।
ये सिंगल, ये दो और एक ये, है ना। तो तिरानवे चार संतानवे और चूज़े मर सकते हैं जिनकी संभावनाएँ हैं, उनको छांट के हमने ये आईसीयू वार्ड में रख दिए यहाँ पर। ये देखिएगा, तो इसमें चार पांच मर चुके हैं और बाकी इनमें से फिफ्टी परसेंट मर जाएंगे, फिफ्टी परसेंट रिकवर हो जाएंगे, मेडिसिन चल रही, और ये फिर इनके साथ आ जाएंगे। तो अब एक बार फिर से बता दूं, यहाँ एक हज़ार, यहाँ के बाद फिर छः छः सौ के पांच गोले ये लगे हैं चिक गार्ड के, एक दो तीन चार और वो लास्ट वाला पाँच, तीन हज़ार यहाँ, एक हज़ार यहाँ, टोटल चार हज़ार चूज़ा है, जिसमें से आज तक संतानवे चूज़ा मर चुका। तो ये चौथे दिन की अपडेट थी। फार्म में बहुत रोशनी दिख रही होगी दोपहर के समय में, तो फार्म में मैं एक बार जहाँ से एंटर किया था वहाँ से दिखाता हूँ कि फार्म में क्या-क्या इंतज़ाम आपको रखना चाहिए। तो ये दरवाज़ा जिससे मैं अंदर आया था, जैसे ही अंदर आते हैं तो लेफ़्ट साइड में नज़र डालेंगे तो डिसइनफेक्टेड करने के लिए पंप रखा है जो एग्रीकल्चर में यूज़ होता ही है। यहाँ एक छोटी सी अलमारी बना ली है, मेडिसिन रखी हुई है, ये चूना पाउडर रखा हुआ है और यहाँ से खड़ी लाइन आपको चिक गार्ड की दिखाई देगी। ऊपर जो बहुत तेज़ रोशनी दिख रही है तो ये आप देखिएगा फाइबर की सीट लगी हुई है, है ना, दस दस फीट में बारह फीट में एक फाइबर की सीट है, तो आर पार रोशनी आती है, धूप भी आती है, ठंड के दिन में बहुत अच्छा ये काम करती हैं। उधर से पर्दे लगे हुए हैं, वहाँ पॉलीथीन है वो कॉर्नर पे, और ये अच्छा वाला तिरपाल है यहाँ से ऐसा। दिन का समय है दोपहर का, तो इतनी जगह ऑक्सीजन के लिए हमने खोल के रखी है यहाँ से यहाँ तक, है ना। और एक्स्ट्रा बिछावन जब चूज़ा बड़ा होगा तो ये अंदर रख लिए, बारिश के दिन चल रहे, बिछावन यहीं बिछा देंगे और चूज़ों को चिक गार्ड से अलग कर देंगे जैसे ही इक्कीस दिन हो जाते हैं। तो यहाँ फीड का स्टोर और यहाँ एक पलंग लगा हुआ है और ऊपर वहाँ फ़ैन चल रहा है, वो देखिएगा। तो यहाँ पर जो नाइट में हमारे फार्म को संभालते हैं वो यहाँ रहा करते हैं। तो ये थी चौथे दिन की चार हज़ार कॉकरेल चूज़े की कंप्लीट जानकारी। इसकी मैंने एक प्लेलिस्ट बना के रखी है, सारे वीडियो बेचने तक उसी प्लेलिस्ट में एकत्रित करके नए फार्मरों के लिए ये शायद मदद हो जाएगी कि पहले दिन दूसरे दिन टेम्परेचर, फीड और मेडिसिन शेड्यूल क्या-क्या हुआ करता है, ये शायद वो सीख पाएँ। तो अगली मुलाकात बहुत जल्द होगी, तब तक के लिए नमस्कार, आदाब, जय हिंद, जय भारत।